Bobby 1973 की भारतीय हिंदी भाषा की संगीतमय रोमांस फिल्म है, जो राज कपूर द्वारा निर्मित और निर्देशित है और ख्वाजा अहमद अब्बास द्वारा लिखित है। फिल्म में राज कपूर के बेटे ऋषि कपूर अपनी पहली प्रमुख भूमिका में हैं। उनके साथ उनकी पहली भूमिका में dimple kapadia हैं। फिल्म ब्लॉकबस्टर बन गई। 1973 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतीय हिट फिल्म है। कहानी विभिन्न वर्गों और धर्मों के दो बॉम्बे किशोरों के बीच प्यार के बारे में है। राजा, राज, नाथ, ऋषि कपूर एक अमीर हिंदू व्यापारी रामनाथ, प्राण के बेटे और Bobby ब्रेगेंजा, dimple kapadia की बेटी। एक गरीब गोवा ईसाई मछुआरा जैक ब्रेगेंजा, प्रेमनाथ राज अपने बोर्डिंग स्कूल से लौटता है। उसके लौटने पर उसके माता-पिता ने उसका जन्मदिन मनाने के लिए एक पार्टी रखी। राज की पूर्व गवर्नेस श्रीमती ब्रेगेंजा, दुर्गा खोटे, अपनी पोती bobby के साथ उन्हें उपहार देने के लिए आती हैं। लेकिन राज की मां सुषमा नाथ, सोनिया साहनी, मिसेज ब्रेगेंजा को नज़रअंदाज कर देती हैं, जिसके कारण वह जल्दबाजी में bobby के साथ पार्टी छोड़ देती हैं। राज अगले दिन अपने उपहार खोलता है और उसे श्रीमती ब्रेगेंजा का उपहार मिलता है, इसलिए वह उससे व्यक्तिगत रूप से मिलने का फैसला करता है। वहां पहुंचकर bobby उसके लिए दरवाज़ा खोलता है और उसे पहली नज़र में ही प्यार हो जाता है। उस यात्रा के दौरान वह अपनी किताब को bobby की किताब के साथ मिला देता है, इसलिए वह किताबों का आदान-प्रदान करने के लिए पुस्तकालय में उससे मिलने जाता है और वहीं से उनकी दोस्ती शुरू होती है। राज और bobby एक फिल्म देखने जाने का फैसला करते हैं, लेकिन पता चलता है कि फिल्म पूरी तरह भरी हुई है। तभी राज को एक पार्टी में जाने का विचार आता है। पार्टी में bobby राज को सुषमा की डांस पार्टनर नीमा, अरुणा ईरानी से अकेले में बात करते हुए देखता है और।